Hello everyone and welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, बात करेंगे 6 जून 2020 से रिलेटेड जो Current Affairs बने हैं उन सभी के बारे में अपन बात करेंगे। उसके बाद में विश्व पर्यावरण दिवस के बारे में थोड़ी सी अपन बात करेंगे और लास्ट में हिंदी से रिलेटेड अपन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में बात करेंगे। अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram Channel के ऊपर फॉलो कर लेना, वहाँ पर मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन और पीडीएफ आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो जाता है। देखिए आज का सेशन अपन शुरू करते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। इसके बारे में डिटेल से अपन अभी आगे बात करेंगे, एक बार आप देख लीजिए। देखिए कौन से राज्य सरकार के पुलिस के द्वारा डिप्रेशन ग्रस्त कर्मियों के लिए स्पंदन अभियान की शुरुआत की गई है? कौन सी राज्य सरकार के द्वारा? तो छत्तीसगढ़ राज्य सरकार के द्वारा इस स्पंदन अभियान की शुरुआत की गई है। एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन सी यूनिवर्सिटी शीर्ष स्थान के ऊपर रही है? एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में कौन सी यूनिवर्सिटी टॉप पर रही है? तो वह है टी सिंघवा यूनिवर्सिटी। ठीक है, और देखिए भारत के कौन से मंत्री के द्वारा नगर वन अभियान की शुरुआत की गई है? कौन से मंत्री के द्वारा नगर वन अभियान की शुरुआत की गई है? तो प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा इस अभियान की शुरुआत की गई है। भारत का डब्ल्यूटीओ में अगला राजदूत किसको चुना गया है? भारत का डब्ल्यूटीओ में अगला राजदूत किसको चुना गया है? तो ब्रजेंद्र नवनीत को चुना गया है। भारत सरकार के द्वारा कितने करोड़ डेयरी किसानों के लिए किसान क्रेडिट कार्ड यानी कि जो केसीसी अभियान है उसकी शुरुआत की गई है? तो भारत सरकार के द्वारा डेयरी किसानों के लिए डेढ़ करोड़ डेयरी किसानों के लिए केसीसी अभियान की शुरुआत की गई है। वर्ल्ड बैंक के मुख्य सलाहकार ईडी किसको नियुक्त किया गया है? तो राजीव टोपनो को नियुक्त किया गया है। गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को फ्री में इंटरनेट देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? गरीबी रेखा से नीचे जो लोग रहते हैं उनको फ्री में इंटरनेट देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? केरल बना है। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया ने किसको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजीव चोपड़ा को नामित किया है। सैलरी ट्रैकर मोबाइल एप्लीकेशन है और उसका नाम है मेरा वतन। ये कौन से केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा इसको लॉन्च किया गया? तो जम्मू कश्मीर के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। अब देखिए विश्व पर्यावरण दिवस के बारे में थोड़ी सी अपन बात कर लेते हैं। ये 5 जून को मनाया गया है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। 5 जून यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। इसकी थीम 2020 में क्या रही है? बायोडाइवर्सिटी रही है, प्रकृति और समय, बायोडाइवर्सिटी विश्व पर्यावरण दिवस 2020 की थीम रही है। कोलंबिया जर्मनी में इसको होस्ट किया गया है। विश्व पर्यावरण दिवस 2020 को जर्मनी के कोलाबरेशन से सहयोग से कोलंबिया में इसको होस्ट किया गया है। फर्स्ट वर्ल्ड एनवायरनमेंट जो डे है वो कब सेलिब्रेट किया गया था? तो 5 जून 1974 को, 5 जून 1974 को पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। Tyler prize, Nobel prize for environment के लिए विश्व पर्यावरण दिवस में ये पर्यावरण के लिए नोबेल प्राइज़ है टेलर प्राइज नाम से। पवन सुखदेव वॉन टेलर प्राइज 2020 में पवन सुखदेव को ये जो नोबेल प्राइज़ है इन्वायरमेंट के लिए वो किसको दिया गया है? पवन सुखदेव को दिया गया है। इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स 2020, इसमें इंडिया की जो रैंकिंग है वो कौन सी रही है? एक सौ सतहत्तरवीं रही है। देखिए जो पहली बार फर्स्ट वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे मनाया गया था, इसमें जो थीम रही थी वो क्या रही थी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ सकता है। तो इसमें आया था केवल एक दुनिया, केवल एक दुनिया पहला विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था, उसकी थीम थी केवल एक दुनिया। और 2020 में जो मनाया गया उसका जो थीम है वो कौन सी रही है? बायोडाइवर्सिटी रही है। अब देखिए विश्व पर्यावरण दिवस से रिलेटेड कुछ और भी इम्पोर्टेंट डेज हैं जो आपके एग्जाम में कई बार इनसे पूछा जाता है। तो वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2 फरवरी को मनाया जाता है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 3 मार्च को मनाया जाता है। International day of action for rivers ये 14 मार्च को मनाया जाता है। इसके अलावा इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट तो ये 21 मार्च को मनाया जाता है। वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है? तो ये 22 मार्च को मनाया जाता है। वर्ल्ड मेट्रो ओरिजिनल डे ये कब मनाया जाता है? 23 मार्च को मनाया जाता है। अर्थ डे यानी कि पृथ्वी दिवस है वो 22 अप्रैल को मनाया जाता है। International day for biological diversity तो ये 22 मई को मनाया जाता है। और अभी अभी हाल ही में वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे 5 जून को अभी ने मनाया है। वर्ल्ड ओशियन डे ये 8 जून को मनाया जाता है। इंटरनेशनल क्लाइमेट चेंज डे ये 21 जून को मनाया जाता है। योग दिवस भी मनाया जाता है 21 जून को। साल का सबसे जो बड़ा दिन है वो 21 जून का ही होता है। वर्ल्ड रेन फॉरेस्ट डे ये 22 जून को मनाया जाता है। इसके अलावा वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे तो ये 28 जुलाई को मनाया जाता है। ओजोन डे तो ये 16 सितंबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड इन्वायरमेंट हेल्थ डे ये 26 सितंबर को मनाते हैं। और वर्ल्ड रिवर्स डे ये लास्ट संडे को मनाते हैं। सितंबर महीने का लास्ट संडे जिस भी दिन आता है उस दिन वर्ल्ड रिवर्स डे मनाया जाता है। इसके अलावा वर्ल्ड एनिमल डे तो ये 4 अक्टूबर को मनाया जाता है। International day of climate action तो ये 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। वर्ल्ड फिशरीज डे तो ये मनाया जाता है 21 नवंबर को। और वर्ल्ड सॉइल डे ये 5 दिसंबर को मनाया जाता है। और लास्ट में इंटरनेशनल माउंटेन डे ये 11 दिसंबर को मनाया जाता है। तो ये इन्वायरमेंट से रिलेटेड कुछ और भी इंपॉर्टेंट डेज हैं, दिवस हैं जो आपकी अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसकी पीडीएफ आपको Telegram Channel के ऊपर मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेना। अब देखिए बात करते हैं अपन हिंदी से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो आपको देखिए स्क्रीन के ऊपर दे रखा है निम्नलिखित शब्दों में से किस में स्वर संधि है। चार आपको शब्द दे रखे हैं, आपको बताना है कि इनमें से स्वर संधि कौन से शब्द में है।
अतएव में है, या फिर तपोवन में है, या फिर सदाचार में है, या फिर रजनीश में है। स्वर संधि कौन से में है? तो कौन से में है? रजनीश में है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। पवन शब्द में कौन सी संधि है? पवन शब्द में कौन सी संधि है? गुण संधि है, यण संधि है, अयादि संधि या फिर वृद्धि संधि है? पवन शब्द में स्वर संधि है, यह तो कन्फर्म है, लेकिन स्वर संधि का कौन सा भेद है जिसका उदाहरण है पवन? देखिए पवन अब यहाँ पर बन रहा है, पव अब है ना, अब आव ए आई, ये कौन से में बनते हैं? अयादि संधि में बनते हैं। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इसका आंसर। बहू ससुर से लजाती है, इस वाक्य में कौन सा कारक प्रयोग हुआ है? बहू ससुर से लजाती है, यहाँ पर देखिए से लजाती है, है ना, तो अलग होने के अर्थ में यहाँ पर अपादान कारक क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्न में से लहर शब्द का पर्याय नहीं है। लहर शब्द का पर्याय कौन सा नहीं है? तरंग, विची, उर्मी, तुरंग या फिर हिलोर। देखिए तरंग होता है लहर, विची भी होता है, उर्मी भी होता है, तुरंग नहीं होता, हिलोर भी होता है। कौन सा नहीं है वो आपको पूछा था, तो तुरंग क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सुमित्रा में प्रत्यय होगा, सुमित्रा में कौन सा प्रत्यय होगा? तो सुमित्रा में कौन सा प्रत्यय है? आ प्रत्यय है। ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट आपको देखा चांदनी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। चांदनी का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। काफी इंपॉर्टेंट है ये भी। चंद्रातप नहीं है, या फिर कौमुदी नहीं है, ज्योत्सना या फिर मयंक। तो कौन सा नहीं है इसके अंतर्गत? मयंक नहीं है। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट आपको दे रखा है पोबारा होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? पोबारा होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? बसंत ऋतु का आगमन या फिर भाग जाना, अत्यधिक लाभ होना या वर्ष भर काम। तो पोबारा होना मुहावरे का सही अर्थ कौन सा होता है? अत्यधिक लाभ होना होता है। Option third. कैंची किस भाषा का शब्द है? कैंची कौन सी भाषा का शब्द है? हिंदी का है, अंग्रेजी का है, पुर्तगाली का है या फिर तुर्की का है? तो कैंची जो शब्द है वो कौन सी भाषा का है? तुर्की भाषा का शब्द है। छाती के बल चलने वाला, ये एक वाक्य है, इसके लिए एक शब्द आपको बताना है। छाती के बल चलने वाला, उसको अपन क्या बोलते हैं? भुजंग नहीं बोलते हैं, कुरंग भी नहीं बोलते, दोरंग भी नहीं बोलते, उसको क्या बोलते हैं? उरग बोलते हैं। छाती के बल चलने वाला को क्या बोलते हैं? उरग बोलते हैं। हाथी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। हाथी यानी कि जो गज होता है उसका पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। पुंडरीक, नाग, मतंग और करी, चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं।
देखिए इनमें से करी जो शब्द है वो हाथी का पर्यायवाची होता है। मतंग शब्द भी हाथी का पर्यायवाची होता है। नाग, नाग किसको बोलते हैं? सांप को बोलते हैं, सर्प को बोलते हैं। लेकिन हाथी का जो पर्यायवाची शब्द है वो नाग भी होता है। इसको आप ध्यान में रखना है, यहाँ पर आपको नाग नहीं करना है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। नाग जो है वो हाथी का पर्यायवाची है। कौन सा नहीं है वो पूछा था। पुंडरीक जो शब्द है वो हाथी का पर्यायवाची यहाँ पर नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन फर्स्ट क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करके मोटिवेट जरूर करें ताकि आपको इसी तरीके से नेक्स्ट क्विज जल्दी से जल्दी प्रोवाइड हो सके। अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करना ताकि उनको भी अपनी स्टडी के अंतर्गत बेनिफिट मिल सके। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram Channel के ऊपर फॉलो कर लेना। वहाँ पर सुनील पचार लिखकर सर्च करोगे तो सुनील पचार सर के नाम से एक अलग से आपको चैनल ओपन होगा, उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन और पीडीएफ वहाँ पर आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो जाता है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thanks for listening, God bless you all.